नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका The News Launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, आज अयोध्या के भव्य लेकिन आधे अधूरे बने ram mandir में रामलला विराजमान हो गए। रामलला टेंट की जगह मंदिर में पहुंच गए। निश्चित तौर पर सर्वोच्च न्यायालय के उस पांच सदस्यीय खंडपीठ को हमें धन्यवाद देना चाहिए, जिसकी कृपा से, जिसकी वजह से, जिनके निर्णय की वजह से रामलला को आज मंदिर नसीब हो सका। लेकिन जब एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तमाम अनुष्ठान कार्यों के बीच अयोध्या में थे और रामलला से ज्यादा फोकस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर था, योगी आदित्यनाथ भी बेहद कम दिख रहे थे, कंगना रनौत से लेकर अमिताभ बच्चन तक और रजनीकांत से लेकर मुकेश अंबानी तक सभी वहां दिख रहे थे। लेकिन आपको आश्चर्य हुआ होगा कि नरेंद्र मोदी को देवताओं का देवता कहने वाले भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, हिमाचल प्रदेश से आने वाले, आधे हिमाचली आधे बिहारी कहने वाले खुद को, आधे हिमाचली और आधे बिहारी माने जाने वाले जेपी नड्डा कहां थे आज? और सबसे बड़ी बात कि प्रधानमंत्री के सबसे बड़े विश्वस्त देश के गृह मंत्री अमित शाह आज कहां थे? किसी ने उनका द-, उनको देखा नहीं आज अयोध्या में। टेलीविजन कैमरे ने भी उनको अयोध्या में नहीं दिखाया। वहां पहुंची भीड़ ने भी भाजपा के अध्यक्ष, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा और अमित शाह को वहां नहीं देखा। लेकिन वो दोनों अयोध्या से साढ़े छह सौ किलोमीटर दूर थे, साढ़े छह सौ किलोमीटर दूर। और साढ़े छह सौ किलोमीटर दूर इतने बड़े अनुष्ठान के दिन नरेंद्र मोदी के दो सबसे विश्वस्त चेहरे यदि वहां नहीं थे तो क्या भारतीय जनता पार्टी के अंदर किसी तरह का पावर स्ट्रगल चल रहा है? मुझे नहीं पता कि कोई पावर स्ट्रगल चल रहा है या नहीं चल रहा है, लेकिन सियासत और महत्वाकांक्षाएं दोनों साथ-साथ चलती है। हर राजनीतिक दल में ऐसा होता है कि राजनीतिक और मह-, राजनीति और महत्वाकांक्षाएं साथ-साथ चलती है। अब ये महत्वाकांक्षा थी या नहीं थी, भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा था या नहीं था, अमित शाह और जेपी नड्डा का अपना एजेंडा था या नहीं था, लेकिन आज दोनों साढ़े छह सौ किलोमीटर दूर यदि कुछ करते हुए पाए गए तो लोगों के मन में शंका उठनी स्वाभाविक है कि आखिर हो क्या रहा है। इतने बड़े मंच पर जब कोई चुनाव हो, सब कुछ हो, तो राम लक्ष्मण की तरह नरेंद्र मोदी और अमित शाह दिखते हैं, राम भक्त हनुमान की तरह जेपी नड्डा दिखते हैं। लेकिन उस माहौल में जब रामलला विराजमान हो रहे हो, नरेंद्र मोदी पूरी तरह से धार्मिक परिवेश और धा-, और धार-, धार्मिक परिवेश के साथ धार्मिक परिधान में भी दिखे, तो उस दौर में लोगों को यह आश्चर्य होता है कि आखिर नंबर दो अमित शाह और नंबर ढाई जेपी नड्डा कहाँ है, यानी दो और ढाई दोनों गए कहाँ।
यह सवाल आज की तारीख में बेहद महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के अंदर सब कुछ ठीक नहीं होने की खबरें आ रही हैं। यूं तो राजनाथ सिंह और नितिन गडकरी भी नहीं थे, योगी आदित्यनाथ भी बहुत कम दिख रहे थे, लेकिन इतना संतोष भाजपा के कार्यकर्ताओं को होगा, खासकर उन कार्यकर्ताओं को जो 24 में मोदी और 29 में योगी का नारा लगाते हैं, उन लोगों को इस बात का संतोष जरूर होगा कि कम से कम अयोध्या में तो थे। किसी महंगे स्मार्टफोन से सेल्फी लेते हुए तो योगी आदित्यनाथ दिखाई दिए। और उस माहौल में जेपी नड्डा और अमित शाह नंबर दो और नंबर ढाई माने जाते हैं भाजपा में, वो कहां गए? आखिर साढ़े छह सौ किलोमीटर दूर वो कर क्या रहे थे? उस भारतीय जनता पार्टी ने, जिस भारतीय जनता पार्टी के अंदर ram mandir के सहारे भाजपा ने दो से छियासी, छियासी से एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस से एक सौ इकसठ, एक सौ इकसठ से एक सौ बयासी, एक सौ बयासी से फिर दो सौ बयासी और तीन सौ तीन तक का सफर तय किया। इस सफर में रामलला का योगदान, रामलला के आंदोलन का योगदान बहुत बड़ा है। समस्तीपुर ने राम की ससुराल मिथिला में थी, भगवान राम की ससुराल माता सीता मिथिला की बताई जाती है, लेकिन उसी मिथिला में लालू प्रसाद यादव ने लाल कृष्ण आडवाणी का रथ जरूर रोक लिया था। ram mandir बनेगा इस देश में, मंदिर वहीं बनेगा, इस प्रवाह को न तो लालू यादव रोक पाए थे और न ही छह साल भारतीय जनता पार्टी की सत्ता अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में रही या चौदह से उन्नीस के बीच पांच साल की सत्ता नरेंद्र मोदी की रही। ग्यारह साल की सत्ता के बावजूद मुद्दे को जिंदा रखने की कवायद जो भाजपा के अंदर चल रही थी, दरअसल वो भाजपा भी ram mandir को रोक नहीं पाई थी। सर्वोच्च न्यायालय ने ram mandir बनाने का आदेश दे दिया, लेकिन जब बनाने का आदेश दे दिया, मंदिर बनने लगा, मंदिर आधा अधूरा बन भी गया, pran pratishtha भी आज हो गई, तो जेपी नड्डा और अमित शाह उस मंदिर के बदले किसी और मंदिर में नजर आए तो लोगों को समझ में आता है कि आखिर कारण क्या है। अमित शाह आज दिल्ली के बिरला मंदिर में थे, वहीं जेपी नड्डा दिल्ली के झंडे वालान मंदिर में थे। झंडे वालान मंदिर बेहद करीब है दिल्ली के आरएसएस स्थित कार्यालय से, झंडे वालान के पास से बेहद करीब है, वहां जेपी नड्डा थे। दरअसल आज की तारीख में अयोध्या में जो कुछ हो रहा था, हिमाचल से आने वाले भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा की तुलना में हिमाचल से आने वाली कंगना रनौत की अहमियत भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व और शीर्ष पद पर बैठे हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए शायद ज्यादा बड़ी थी। तभी वो कंगना रनौत वहां थी, जेपी नड्डा नहीं थे। गुजरात से आने वाले धीरू भाई अंबानी के बेटे की अहमियत गुजरात से ही आने वाले अमित शाह से ज्यादा बड़ी थी, तभी वो वहां थे, मुकेश अंबानी ये नहीं थे। सचिन तेंदुलकर और अमिताभ बच्चन थे, लेकिन महाराष्ट्र से आने वाले देवेंद्र फडणवीस और नितिन गडकरी वहां नहीं दिखे। कारण क्या है?
महाराष्ट्र से सचिन तेंदुलकर भी आते हैं, अमिताभ बच्चन इलाहाबाद से हैं, छोरा गंगा किनारे वाला, और उसी छोरा गंगा किनारे वाले के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी ने जो सबसे पहला बड़ा राजनीतिक अभियान शुरू किया वो इलाहाबाद की सीट से, उस उस बाई इलेक्शन से, जिस बाई इलेक्शन में अमिताभ बच्चन ने इस्तीफा दिया और विपक्ष की तरफ से जन मोर्चा के कैंडिडेट वीपी सिंह के समर्थन में भारतीय जनता पार्टी के नेता इलाहाबाद की, आज के प्रयागराज की गली गली छान रहे थे। तब अमिताभ बच्चन विलेन थे, राजीव गांधी के दोस्त हुआ करते थे। और अमिताभ बच्चन के बारे में क्या-क्या नहीं कहा गया, फिल्मी सितारों के बारे में अटल बिहारी वाजपेयी ने क्या नहीं कहा। आप YouTube पर जाकर वो इंटरव्यू देख, देख सकते हैं, एक छोटी सी क्लिप है, आप देख सकते हैं कि अटल बिहारी वाजपेयी दिल्ली छोड़कर ग्वालियर चुनाव लड़ने क्यों गए थे चौरासी में, क्योंकि चर्चा थी कि कांग्रेस पार्टी नई दिल्ली की उनकी सीट पर, जहां से उस वक्त वो सांसद थे, रेखा को चुनाव में उतार सकती थी। ठीक इसी तरह से जिस तरह से हेमती नंदन बहुगुणा के खिलाफ अमिताभ बच्चन को उतारा गया। अटल बिहारी वाजपेयी उस इंटरव्यू में कहते हैं कि फिल्म वालों का मुकाबला मैं नहीं कर सकता। इस तरह की बातें जब चल रही थी, तमाम तरह की बातें इस दौर में जब चलने लगे, कांग्रेस पार्टी के अंदर गॉसिप चलने लगे कि अमिताभ बच्चन मुकाबला करेंगे तो रेखा मुकाबला करेंगी, तो अटल बिहारी वाजपेयी सीधे सीधे तंज करते हुए नजर आए। और उन्हीं अटल बिहारी वाजपेयी की पार्टी से आने वाले दूसरे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए मौजूदा दौर में यही फिल्मी स्टार, यही अमिताभ बच्चन, यही रजनीकांत, यही कंगना रनौत, ये सबसे बड़े स्टार हैं। आज झंडे वालान मंदिर में जेपी नड्डा गए थे तो जेपी नड्डा की ये बेबसी थी कि उन्हें अयोध्या नहीं जाना था, और नहीं जाने का आदेश कहीं ना कहीं ऊपर से ही आया था। अब सवाल यह है कि भारतीय जनता पार्टी में शीर्ष पर खुद जेपी नड्डा है, तो उनके ऊपर कौन हो सकता है? हमारे दर्शक भली भांति जानते हैं कि उनके ऊपर कौन हो सकता है। Amit Shah को वहां नहीं जाना है, उन्हें दिल्ली के बिरला मंदिर में रहना है। बेचारे की बहुत मजबूरी है, संसद में प्रधानमंत्री अक्सर दिखते नहीं है। इन मौके पर सरकार की तरफ से बिरला साहब के सामने, लोकसभा अध्यक्ष बिरला साहब साहब के सामने उन्हें जवाब देना पड़ता है। और उधर आज जब ram mandir का उद्घाटन हो रहा है तो बिरला मंदिर में जाकर जवाब देना पड़ रहा है। हर जगह बिरला के सामने नतमस्तक होना उनकी मजबूरी है, कहीं ओम बिरला के सामने तो कहीं बिरला मंदिर के सामने, ram mandir के सामने। आज के दिन भारतीय जनता पार्टी में होने के बावजूद ram mandir के सामने, आज ram mandir में रामलला विराजमान के सामने सामने आज यानी 22 जनवरी को नतमस्तक होना संभवतः जेपी नड्डा और अमित शाह के नसीब में नहीं लिखा था। लेकिन नसीब किसका कौन जाने, नसीब किसका कौन जाने कि जो लाल कृष्ण आडवाणी, जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी का नसीब तय करने में अपनी पूरी ऊर्जा खपा दी, पूरी जिंदगी लगा दी, आज लाल कृष्ण आडवाणी को निमंत्रण कैसे दिया गया? और आज जब वो गए तो कहा गया कि राम लहर पैदा करने वाले लाल कृष्ण आडवाणी शीत लहर की वजह से अयोध्या नहीं जा रहे। सोचिए, लाल कृष्ण आडवाणी ने जिस राम लहर का नेतृत्व किया, जिस राम लहर को बनाने में उनकी भूमिका थी, आज वो शीत लहर के कारण अयोध्या नहीं गए। और अब तो न राम लहर की बात होगी न शीत लहर की बात होगी, अब तो गुजरात से आने वाले मोदी लहर की बात होगी और उस मोदी लहर के दायरे में क्रोनिक कैपिटलिज्म की बात होगी। उस मोदी लहर के दायरे में एक अलग तरह के हिंदुस्तान और एक अलग तरह की रवायत की बात होगी और उस रवायत को गढ़ने और उस रवायत के लिए नारा लगाने के लिए आप देखिएगा जेपी नड्डा, अमित शाह सब होंगे, बेमन से ही सही लेकिन होंगे, बेमन से ही सही राजनाथ सिंह और नितिन गडकरी भी होंगे। बिल्कुल उसी तरह से होंगे जिस तरह से ट्रेन में रघुपति राघव राजा राम शिवराज सिंह चौहान कर रहे हैं। पता नहीं आगे किसको रघुपति राघव राजा राम शताब्दी एक्सप्रेस में बैठकर करना पड़े। ये नौबत फिलहाल शिवराज सिंह चौहान के सामने है और कमोबेश इसी तरह की नौबत अमित शाह के सामने है कि आज वो अयोध्या नहीं जा सकते, बिरला मंदिर में ही जाना पड़ रहा है। नड्डा साहब को आज कहीं ना कहीं झंडे वालान मंदिर में ही जाना पड़ रहा है। राजनाथ सिंह और नितिन गडकरी कहाँ है मुझे नहीं पता। हो सकता है कि शताब्दी एक्सप्रेस की ट्रेन में आगे उनको भी बर्थ रिजर्व कराकर किसी को दिल्ली से लखनऊ जाना पड़े तो किसी को किसी दूसरी ट्रेन में नागपुर जाना पड़े। एक्सप्रेसवे से ही जाना पड़ सकता है गडकरी साहब को, जिसे उन्होंने बनाया है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के चुनावी एक्सप्रेसवे पर कितने सारे गड्ढे बनते जा रहे हैं और उस गड्ढे की भरपाई जब भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के द्वारा हो नहीं पा रही है तो फुटेज में भले ही नरेंद्र मोदी के अलावा अमिताभ बच्चन, सचिन तेंदुलकर और कंगना रनौत जैसे लोग दिखे। सचिन तेंदुलकर, कंगना रनौत, अमिताभ बच्चन या मुकेश अंबानी भारतीय जनता पार्टी के चुनावी फॉर्चून में, चुनावी किस्मत में, लोकतंत्र के महापर्व में एक वोट और एक वोटर से ज्यादा की हैसियत नहीं रखते। चुनावी वोट और चुनावी वोटर तैयार करने के लिए रामलला की आवश्यकता है और जब रामलला की आवश्यकता है तो फिर भला जेपी नड्डा और अमित शाह की आवश्यकता क्यों पड़ेगी? फिर भला राजनाथ सिंह और गडकरी की आवश्यकता क्यों पड़ेगी? और फिर भला योगी आदित्यनाथ की ही आवश्यकता क्यों पड़ेगी? वो तो मजबूरी है, प्रोटोकॉल है कि उत्तर प्रदेश में कार्यक्रम है, प्रधानमंत्री का कार्यक्रम है और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं, संत परंपरा से आते हैं, उनका वहां रहना कम से कम पारंपरिक तौर पर ही सही, संवैधानिक नहीं तो पारंपरिक कन्वेंशनल तरीके से ही मुख्यमंत्री का वहां रहना एक मजबूरी है, व्यावहारिक मजबूरी है, और उस मजबूरी के तहत योगी आदित्यनाथ वहां कम से कम आने से रोके नहीं जा सके। हो सकता है वो आरएसएस की नर्सरी से निकल कर नहीं आए हैं, वो रोकने पर रुकते भी नहीं। कोई ताकत भारतीय जनता पार्टी में ऐसी नहीं है जो योगी आदित्यनाथ यदि ठान ले कि उत्तर प्रदेश के अधीन उन्हें किसी कार्यक्रम में जाना है तो जब तक वो मुख्यमंत्री पद पर हैं या मुख्यमंत्री ना भी रहे कल को, हो सकता है कि उन्हें चुनाव के बाद मुख्यमंत्री पद से हटा ही दिया जाए, कोई नहीं जानता क्या होगा, तब भी किसी में भारतीय जनता पार्टी के अंदर यह कुव्वत तो अभी नहीं है कि योगी आदित्यनाथ को कहीं जाने से रोक सके। योगी आदित्यनाथ को पैदल एक्सप्रेसवे पर चलाया जा सकता है, कंधे पर हाथ रखकर फोटो खिंचवाई जा सकती है, लेकिन कब कौन सा कंधा योगी आदित्यनाथ और उनका जो मिजाज है वो कब कौन से कंधे को झटक दे, सियासत में अपना रास्ता बनाने के लिए माहिर माने जाने वाले योगी आदित्यनाथ कोई नहीं जानता कि आने वाले वक्त में क्या करेंगे। और भारतीय जनता पार्टी के अंदर अमित शाह और जेपी नड्डा को उनकी हैसियत तो नहीं बताई गई, लेकिन आने वाले वक्त के लिए नेतृत्व की होड़ से दूर रहने के लिए, लंबी महत्वाकांक्षाएं पालने की, पालने का मुगालता छोड़ने के लिए कम से कम एक संकेत जरूर दे दिया गया है। भारतीय जनता पार्टी ये बहुत छोटी हो गई है। विश्व हिंदू परिषद तो कब का छोटा हो गया। आज रामलला के उद्घाटन के दिन किसी ने अशोक सिंघल को याद नहीं किया, किसी ने आचार्य गिरिराज किशोर को भी याद नहीं किया होगा, और विश्व हिंदू परिषद का नाम तो आपने किसी टीवी चैनल पर सुना भी नहीं होगा। आज तो बस सिर्फ रामलला से भी ज्यादा चर्चा रामलला को लाने वाले की थी। रामलला आज लाए गए, लेकिन रामलला के 24-48 घंटे पहले राम रहीम को जरूर बाहर निकाल लिया गया। उनको 24-48 घंटे पहले लाने वाले लोग भारतीय जनता पार्टी के ही हैं, जो पेरोल और फरलो जैसे शब्दों का इस्तेमाल कर, जैसे कानूनी दांव पेच का इस्तेमाल कर राम रहीम को लाते हैं। अमित शाह की भूमिका न तो रामलला को लाने में थी, न ही राम रहीम को लाने में थी। इस बात के लिए अमित शाह को कोई दोष नहीं दे सकता कि राम रहीम को उन्होंने निकाला। इस बात के लिए भी कोई अमित शाह को क्रेडिट नहीं दे सकता कि रामलला को वो लेकर के आए। लेकिन आज के हिंदुस्तान में भारतीय जनता पार्टी के अंदर एक नेता, एक कार्यकर्ता, एक जनता और वो सब कुछ नरेंद्र मोदी है। अपनी पार्टी के नेता, जनता, कार्यकर्ता, संगठन, सब कुछ नरेंद्र मोदी है। मोहन भागवत की हैसियत भी उनके सामने बेहद छोटी है। संघ प्रमुख के नाते उनकी मौजूदगी जरूर थी, लेकिन सांकेतिक थी, और सांकेतिक मौजूदगी किसी और का किसी भी मंदिर में भाजपा शासित राज्यों की सरकारों को गवारा नहीं है। जो शंकर देव के मंदिर में हुआ है असम में वो सबको पता है कि एक तरफ सड़क पर बैठकर रघुपति राघव राजा राम, मंदिर के बाहर बैठकर सड़क पर बैठकर राहुल गांधी कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ ट्रेन में भारतीय जनता पार्टी के अंदर से 18 सालों तक मुख्यमंत्री रहे शख्सियत भी रघुपति राघव राजा राम कर रहे हैं। सियासत की यही नियति है और इस नियति में कौन इस सियासत की बलि चढ़ जाए और कौन किसे सियासत के इस खेल में हीरो से जीरो बना दे, कब किसे सड़क से उतार दिया जाए, कब कौन सी लहर, कब कौन सी मोदी लहर भारतीय जनता पार्टी को संसद में मुख्य विपक्षी दल तक लाके खड़ा कर दे और कौन सी लहर सत्ता में बिठा दे, कोई नहीं जानता। वो सिर्फ जनता जानती है, चुनाव का वक्त जानता है। लेकिन एक बात सबको याद रखनी चाहिए कि भारत के लोकतांत्रिक मिजाज में कंस्ट्रक्शन का वोट नहीं होता, डिस्ट्रक्शन का वोट होता है। बाबरी विध्वंस का वोट हो सकता है, ram mandir का वोट नहीं हो सकता। हमेशा यह हुआ है और शायद अमित शाह और जेपी नड्डा इस परिस्थितियों को समझकर, संकेतों को समझने के लिए दूसरे नेताओं की तुलना में ज्यादा परिपक्व रवैया अपनाते हुए दिल्ली के अंदर के बिरला मंदिर और दिल्ली के अंदर के झंडे वाला मंदिर में ही रामलला के दर्शन को खुद को मजबूर कर लिया हो जय श्री राम वहीं करने के लिए, तो भला कौन क्या कर सकता है। फिलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार।